नमस्कार दोस्तों एक फिर जानदार सांदार वीडियो में अपका फिर से स्वागत करता हूं इस्टेडि नमबर वन की परिवार की तरफ से हां दोस्तों मैं आप मार्च की सबसे टाप सिक्स वैकेंसी को लेकर आ गया और उसमें हम लोग देखेंगे कि आखिरकार उसकी सैच से जल्द भर देगा लेकिन उसके पहली आपको जान लेना है कि कौन से फाम भनने लाइक मैं उसी फाम को भरिएगा फाल्दू का फाम भनने से कुछ भी मतलब नहीं निकलेगा इस वीडियो का आप लोग लाश्ट सक देखते रहीगा सबसे पहली बात वैकेंसी की बात की अब ही यानि कहने मतलब यह वेकंसी 25 मार्च 2021 को आ जाएगे अभी इसका डेट नहीं आया हुगा आगे की बात की जाए तो इसके में वेकंसी बात की जाए तो पंदर हजार एप्रोक्स वेकंसी हैं हालांकि नोटिफिकेस्ट आने पर पुरा क्लियर हो जाए कि पंदर हजार एप्रोक्स में बता रहा हूं और इसमें डेट की बात की जाए तो अगस्त 2021 को यानि अगस्त में एक्जाम होगा और इसमें टेंथ वाले यानि जो टेंथ वाले पढ़ने वाले स्टूडेंट पढ़े हैं उनके लिए वेकंसी बहुत ही ज्यादा बेश्ट हो जाएगी आगे बढ़ने से में पहले बता दो कि जो भी नए दोस्तों चैनल को एक बात सब्सक्राइब करके लाइक ठोक दिएगा जरू से जरू लेकिन आपको बता दो कि यहां पर जो भी वेकंसी की बात क अगली वेकंसी की बात की जाए तो हमारे पास नहीं क्या है आर्भी यू यानल वैरियस पोस्ट रिक्यूर्मेंट 2021 अर्थात क्या करने के बतलब है कि राजस्थान राज विदुत प्रसारान निगम लिंटेड यानि यह वेकंसी और इस वेकंसी में राजस्थान के को फिलफ कर सकते हैं और इसमें वेकंसी की बात की जाए तो बारसाफ पंचार में वेकंसी और इससे कौन-कौन भर सकते हैं यानि इसमें लगवा लगवा सभी का प्रचिंटी मिल जाएगा कि चालिस वर्स के बाद तुम्हें नहीं लगता कि कोई भी भरेगा चालिस बहुत ज्यादा डेट दे दिया चालिस तक तक इस फाम को आप फिलब कर सकते हैं 1295 वेकंसी आप अपने हिसाब से देख करके फाम को फिलब कर दीजेगा अगे अगली वेकंसी थर्ड वेकंसी हमार सबसे टॉप नंबर में बता रहा हूं इसमें थोड़ा सा पोस्ट थोड़ा सा अलग टाइप की मिलती है लेकिन वेकंसी बहुत टाप है और इसकी लाश्ट की बात की जाए तो पंदरा मार्च यानि डेट आने वाला ही समापत ही होने वाला अभी तक दी फाम को नहीं भरे या करके फाम को भर दी जीएगा और अभी आई अफिसका और वाकेंसी की बात की जाए 841 वैकंसी अच्छेकासी वैकंसी है और 18-25 वास इसकी एच क्राइटेरिया है एक्जाम डेट की बात की जाए तो आपटरेल 2021 यानि इक्जाम डेट बहुत फास्ट है इसका एक्जाम मी चुक्य देख सकते हैं कि मार्च मेरी वैकंसी आ रही इधर अप्रेड मी इसका डेट्थ हमारे पास नहीं जो चुका है आ है इंडियान नेभी ट्राइंवेंट एपी सथास्थी नहीं इन्टे गार्ट है इन्टे लेकनाट नेरी लिध कि इस तो को पढ़िए और जाकर कि फाम को फिलब करने का प्रयास करिए गानि किसका वेकनसी इंडियन निभी की इसमें बात की जाए पीज की बात की जाए तो फीज की पतीस सो है अरे सुर्य यार 25 सो नहीं वेकेंसी है अगली वेकेंसी की बात की जाए है हमारे पासिफ फित नंबर की वेकेंसी क्या है NTA नेशनाल टेस्ट एजनसी और इसमें वेकेंसी की बात की जाए है तो अधी से थे जयाएं चैश्य के बात कि जाएं तोंट्र पेंट को फ्ल एफ कर सकते हैं और इसके हम को फिल कर सकते हैं आलग अलग पोर्ष्ट के लिए वैकेश है और सत्रम मार्च 2021 धोग्सका लास्ट टेट जाएका जाया लएक। इसको लाश्ट डेट हो जाएगे 17 मार्च को और इसमें थोड़ा से फिस बहुत ज्यादा हाई है या इसके फिस के थोड़ा से लेकर मुझे बहुत ज्यादा थोड़ा से प्रवर्वर्पन होई कि यह इतना ज्यादा फिस रखा गया कि जनर वाले 1000 भरेंगे और इसकी बात की जाए तो यही वाला सबसे ज्यादा हाई रखा गया तो सबसे जानदार हो सबसे सांदार हो जाते हैं तो इस वैकेंसी को आप फनने का प्रयास जरूर करेंगा अभी इसका नोटिफिकेशन आउट हो चुका है लेकिन अभी वैकेंसी की जो फाम आनलाइन फाम करने का लिंक है अभी तक को चालो नहीं हुआ है तो वैकेंसी की बात की जाए तो सबसे बात हमारे पास में 9534 वैकेंसी यानि वैकेंसी संख्या देखी जाए त्यार यूपी असाइम सबसे ज्यादा बहुत ज्यादा वैके आपको एक जुलाई 2021 वर्स के 20 में रहना चाहिए एक जुलाई 2021 तक हो जाना चाहिए 21-28 वर्स तक और आगे की बात की जाए तो यह CST OBC में जैसे 5 साल छूट मिलता है 5 साल छूट मिलेगी आपको जो गिता की बात की जाए तो complete यह CST आपको जाए और हैट की बात की जाए तो वही CST OBC जनरर वालों के लिए 108 संटीमेंटर और थोड़ा-थोड़ा कम करके 112 संटीमेंटर एक सटीमेंटर वालों के लिए और फिस की बात की जाए तो 400 और बाकी पुरा नोटिफिकेशन जब आउट होगा तो और डिटेल में पढ़ लिया जाएगा और फिस की बात की जाए तो 400 फिस है और इसका जो आनलाइन फाम करने का डेट है एक अपरेल 2021 से लेकर के 30 अपरेल 2021 के बीच में है यानि एक अपरेल से स्टार्ट हो जाएग इसकार से मैं इसको बहुत ज़्यादा सोड में करने का प्रहास किया जानी इक अपरेल इसकी डेट आजाएगी यानि मार्च खत्म होते ही एक अपरेल से यह फाम डेट लेट फाम डेट आजाएगी और इस फाम को आप लोग करिएगा तो दोस्तों दोस्तों अभी तुम फ जय हिन्द